हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में एक्सेलरेशन के बेसिक्स डिस्कस किए थे, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। देखो, अगर किसी पार्टिकल का मोशन हो रहा है और उसकी स्पीड और डायरेक्शन कांस्टेंट है, बदल नहीं रही है, मतलब पार्टिकल का मोशन यूनिफॉर्म मोशन हो रहा है, जैसा कि मैंने पिछले में भी दिखाया था, इस टाइप से यूनिफॉर्म मोशन हो रहा है, तो पार्टिकल उसी स्पीड से उसी डायरेक्शन में चलता चला जा रहा है, तब तक तो उसमें कोई भी एक्सेलरेशन नहीं है, कोई भी वेलोसिटी में चेंज नहीं है। जैसे ही उसकी वेलोसिटी बदलेगी, स्पीड के बदलने से, घटने बढ़ने से, स्पीड के डायरेक्शन बदलने से, जा कहीं और रहा था ईस्ट में फिर वो नॉर्थ में जाने लगा या वेस्ट में जाने लगा, या दोनों के होने से स्पीड भी बदल रही है और उसकी डायरेक्शन भी बदल रही है, जैसे कि प्रोजेक्टाइल मोशन में होता है, स्पीड भी बदल रही है, डायरेक्शन भी बदल रही है। सर्कुलर मोशन अगर वेरिएबल टाइप का है तो उसमें, और अगर नॉन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, स्पीड भी बदल रही है, डायरेक्शन बदल रही है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है, स्पीड वही है बट डायरेक्शन बदल रही है। तो अगर इस टाइप के मोशन है तो ये एक्सेलरेटेड मोशन है। और एक्सेलरेशन की डेफिनेशन मैंने पहले भी बताई थी, दोबारा बता रहा हूँ। Acceleration is rate of change of velocity with respect to time. Acceleration velocity की टाइम के रिस्पेक्ट में बदलने की रेट ऑफ चेंज है। चेंज तो होना चाहिए, किसमें होना चाहिए? वेलोसिटी में, और विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो मान लो टाइम में चेंज है डेल्टा टी और उस टाइम इंटरवल में वेलोसिटी में चेंज है डेल्टा वी, तो एक्सेलरेशन होता है delta v upon delta t. Acceleration होता है delta v upon delta t. और अगर delta v upon delta t में आप बड़ा टाइम इंटरवल ले रहे हो तो वो एवरेज है, उस टाइम, उस बड़े से टाइम इंटरवल का एवरेज है। बट अगर आप टाइम इंटरवल छोटा ले लो, किसी मोमेंट पे आपको वेलोसिटी की बदलने की रेट ऑफ चेंज निकालनी है, तो उस मोमेंट से बहुत छोटा सा time interval, differential time interval, infinitely small time interval tending to zero time interval लोगे, जिसको dt बोलते हैं, तो उस dt इंटरवल में वेलोसिटी में भी बहुत छोटा सा चेंज होगा, तो डेल्टा वी बन गया dv। तो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन होता है dv by dt। Instantaneous acceleration कितना होता है? dv by dt। तो ये, ये एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हो गया। एक्सेलरेशन की डेफिनेशन अगर आपसे क्लास इलेवेंथ में पूछी जाए तो आप बोलेंगे acceleration is rate of change of velocity with respect to time. Formula पूछा जाए तो आप एवरेज का लिखोगे delta v upon delta t. Instantaneous पूछा जाए तो आप लिखोगे dv अपॉन dt। अब आते हैं इसके क्वेश्चंस पे। जैसे मान लीजिए मैं वन डायमेंशनल मोशन की बात करूं, एक पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में चल रहा है, तो स्ट्रेट लाइन में चलने वाले पार्टिकल की पोजीशन हम लोग एक्स से लिखेंगे, velocity v dx by dt से लिखेंगे, acceleration a dv by dt से लिखेंगे। तो ऐसे ही एक पार्टिकल है जिसका टाइम के साथ उसकी पोजीशन दे रखी है, x is equal to t square minus three t plus one, ये टाइम के साथ उसके पार्टिकल की पोजीशन के बदलने का मैथमेटिकल फंक्शन लिख रखा है। मुझसे वेलोसिटी पूछी गई तो मैंने इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, अब वेलोसिटी पूछी गई तो मतलब किसी मोमेंट की वेलोसिटी पूछी गई, एवरेज तो पूछी नहीं गई। तो जब हमसे सिर्फ वेलोसिटी बोला जाता तो समझ लेना कि हमसे इंस्टेंटेनियस पूछ रहे हैं as a function of time. और इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मैंने बताया था dx अपॉन dt होती है, और dx अपॉन dt ये भी बताया था कि derivative of position with respect to time है। तो अब मैं डिफरेंशिएशन निकालना नहीं बता रहा, डिफरेंशिएशन का अलग से एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। तो instantaneous velocity dx upon dt, इसको डिफरेंशिएट कर दें तो टी स्क्वायर का two t minus three t का माइनस थ्री, वन कांस्टेंट का जीरो, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी हो गई टू टी माइनस थ्री। ये आ गई वेलोसिटी।
अब एक्सेलरेशन पे हमें पहुंचना था, तो आप एक चीज ये देखो कि वेलोसिटी अगर टू टी माइनस थ्री है तो ये टाइम टी पे डिपेंड कर रही है। टू टी माइनस थ्री में जैसे जैसे टी बदलेगा, ये टी बदलेगा तो अलग अलग वी की वैल्यूज आएंगी, यानी कि ये वेलोसिटी बदलने वाला मोशन है, यानी कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन तो है, और अगर नॉन यूनिफॉर्म मोशन है तो एक्सेलरेटेड मोशन है। तो अब मुझसे पूछा जाए मान लीजिए एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन के इसमें दो टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, एवरेज को इंस्टेंटेनियस के। तो मान लीजिए मुझसे पूछा गया जीरो से दो सेकंड के बीच में आप एवरेज एक्सेलरेशन बताओ, तो जीरो से दो सेकंड एक टाइम इंटरवल है, तो ऑब्वियसली एवरेज ही पूछ रहे होंगे। इंस्टेंटेनियस पूछना होता तो किसी मोमेंट पे पूछते। तो मैं क्या करूंगा, मैं एवरेज एक्सेलरेशन लिखूंगा delta v upon delta t. Delta v क्या होता है, वेलोसिटी में चेंज। चेंज कैसे निकालते हैं, final minus initial, v two minus v one. नीचे टाइम में चेंज लिखूंगा t two minus t one. V two का मतलब जीरो से दो में दो फाइनल है, तो दूसरे सेकंड में कितनी वेलोसिटी यहाँ पे दो रख दो, टू रख दो, तो two into two four, four minus three one. V one यहाँ पे t is equal to zero रख दें, तो जीरो पे रख देंगे तो टू टी वाला टर्म जीरो हो जाएगा, माइनस थ्री बचेगा, तो one minus minus three, final minus initial, initial minus three आया था तो one minus minus three. Time interval zero से दो के बीच में दो सेकंड, तो वन माइनस माइनस थ्री हो गया four, four upon two two, two metre per second square, ये हो गया एवरेज एक्सेलरेशन। अब आते हैं इंस्टेंटेनियस। इंस्टेंटेनियस acceleration होता है dv by dt. dv by dt का मतलब वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन, तो टू टी माइनस थ्री को डिफरेंशिएट करेंगे तो थ्री का जीरो आएगा, टू टी का कितना आएगा टू, तो इंस्टेंटेनियस acceleration हो गया टू। तो हमने देखिए इस क्वेश्चन में x दे रखा था, उसकी वेलोसिटी भी निकाली, हमने एवरेज acceleration भी निकाला, हमने इंस्टेंटेनियस acceleration निकालना भी सीख लिया। और आगे बढ़ते हैं, acceleration की प्रॉपर्टीज करते हैं डिटेल में। तो देखिए acceleration क्या है, rate of change of velocity with respect to time है। एवरेज acceleration कैसे निकालते हैं, delta v upon delta t. Instantaneous कैसे निकालते हैं, डीवी अपॉन dt। क्या मैं ऐसा क्वेश्चन करना आता है, अभी अभी हम लोगों ने किया। और आगे अगर acceleration जीरो है तो यूनिफॉर्म मोशन, ये तो बताया था। अब देखिए acceleration अगर आप किसी पार्टिकल का निकाल रहे हैं तो तीन पॉसिबिलिटीज हो सकती है, या तो acceleration जीरो आएगा, या acceleration नॉन जीरो आया तो नॉन जीरो का मतलब कोई वैल्यू आई तो हो सकता है वो वैल्यू कांस्टेंट आए, जैसे a is equal to two, a is equal to three, a is equal to minus ten. ये तो आ तो रही है acceleration की वैल्यू नॉन जीरो, बट है तो constant, two three minus ten constant है। तो इस टाइप का मोशन जहां पे acceleration आता है बट कांस्टेंट होता है उसको बोलते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। क्या बोलते हैं उसको, uniformly accelerated motion. Third possibility ये हो सकती है कि acceleration आए और वो कांस्टेंट भी ना आए, मतलब नॉन जीरो और कांस्टेंट भी ना हो, जैसे a is equal to two t plus one time का function, a is equal to e to the power t, a is equal to log t, कुछ भी रैंडम सा function, a is equal to two e की power minus t plus one, acceleration time का फंक्शन है तो वो कहलाता है वेरिएबली एक्सेलरेटेड मोशन। Acceleration के बेसिस पे हम मोशन को क्लासिफाई करते हैं। अगर acceleration जीरो तो यूनिफॉर्म मोशन, अगर acceleration कांस्टेंट तो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, अगर acceleration वेरिएबल तो वेरिएबली एक्सेलरेटेड मोशन। अच्छा देखिए मैंने एक फिगर दिखाया, ये एक पार्टिकल है एम मास का। अब इस पार्टिकल पे जा रहा था, कुछ वेलोसिटी थी, इस पे कुछ फोर्सेज लग रहे हैं, देखिए एफ वन है, एफ टू, एफ थ्री, इस टाइप से कुछ फोर्सेज लग रहे हैं। तो अब ये F one, F two, F three forces मैंने क्यों दिखाए हैं, क्योंकि ये फोर्सेज डिसाइड करेंगे कि इस पार्टिकल पे acceleration कैसा होगा। अब देखिए मान लीजिए सिर्फ एफ वन फोर्स लग रहा होता, ठीक, और ये एफ वन फोर्स के अंडर जा तो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग रहा था और एफ वन फोर्स की वजह से acceleration F two F three भूल जाए, भुला दीजिए एक मोमेंट के लिए। मान लीजिए पार्टिकल एक्स एक्सिस पे जा रहा तो पार्टिकल पे नेट फोर्स और नेट Acceleration वाई पे आ रहा है, तो पार्टिकल इस लाइन में क्यों चलेगा? पार्टिकल तो मतलब पार्टिकल ऐसा भी नहीं कि सीधे वाई में चलने लगेगा, बट पार्टिकल का मोशन एक्स एक्सिस को तो छोड़ देगा, मतलब पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में नहीं चला। मान लीजिए पार्टिकल पे फोर्स सिर्फ एफ टू है, एफ वन को बुला दिए, एफ थ्री को बुला दिए, सिर्फ एफ टू है, तब भी पार्टिकल देखिए लाइन को डिस्टर्ब करेगा। अब मान लीजिए पार्टिकल पे एफ वन एफ टू नहीं है, सिर्फ एफ थ्री जो पीछे से लग रहा है, तो पार्टिकल देखिए जिस लाइन में चल रहा है उसी लाइन में ही चलता रहेगा। तो एक चीज मैं बताना चाहता था, क्योंकि हम लोग जो चैप्टर कर रहे हैं वो मोशन इन ए स्ट्रेट लाइन है, मोशन इन ए स्ट्रेट लाइन, और मोशन इन ए स्ट्रेट लाइन जो होता है rectilinear motion, motion in a straight line जिसको हम लोग रेक्टिलीनियर मोशन कहते हैं, उसकी एक बेसिक कंडीशन मैं बताने जा रहा था Acceleration की, वो ये है कि अगर पार्टिकल के वेलोसिटी और Acceleration एक ही डायरेक्शन में नहीं होंगे, जैसे एफ वन एफ टू के केस में था, पार्टिकल की वेलोसिटी और Acceleration एक ही डायरेक्शन में नहीं थे, तो अगर पार्टिकल की वेलोसिटी और Acceleration एक ही डायरेक्शन में नहीं है तो पार्टिकल फिर स्ट्रेट लाइन में नहीं चलेगा। सिंस चैप्टर है motion in a straight line rectilinear motion, तो उसकी कंडीशन ही यही है, बेसिक कंडीशन ही यही है। और देखिए मैंने यहाँ पे देखिए हाईलाइट करके स्टार बना के क्लास में बताया था, acceleration must be along the same line. अगर पार्टिकल को स्ट्रेट लाइन में चलाना है तो पार्टिकल के लगने वाला Acceleration उसी लाइन में होना चाहिए। ऐसे Acceleration को बाद में जो उसी पार्टिकल के चलने के मोशन के अलोंग ही लगता है उसको एटी टेंजेंशियल Acceleration बोलते हैं। और एक ऐसा Acceleration का कंपोनेंट जो वेलोसिटी से जस्ट 90 डिग्री पे होता है उसको बाद में सेंटीपीटल बोलेंगे। बट जहां जहां सेंटीपीटल Acceleration आ जाता है वो उसकी डायरेक्शन बदलने लगता है। हमें तो अभी डायरेक्शन नहीं बदलनी है ना, हमें तो लाइन में चलाना है। तो लाइन में चलने के लिए पार्टिकल के मोशन के लिए अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको ये याद रखना है, लाइन में चलने के लिए पार्टिकल का Acceleration वेलोसिटी के अलोंग होना चाहिए। अलोंग का मतलब ये कि जैसे पार्टिकल अगर इस लाइन में चल रहा है, ये है उसकी वेलोसिटी, तो पार्टिकल का Acceleration इस लाइन के अलोंग में दो पॉसिबिलिटी, या तो उसी डायरेक्शन में हो तब भी अलोंग माना जाएगा, या जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में हो तब भी अलोंग ही माना जाएगा, मतलब उसी लाइन के अलोंग होना चाहिए। देखिए मैंने दिखाया अगली लाइन में वी, वी राइट में तो ए राइट में, वी राइट में, ए लेफ्ट में, तो मतलब राइट हो चाहे लेफ्ट हो लेकिन है उसी लाइन के अलोंग। अब यहीं से हमारी अगली कहानी स्टार्ट होती है कि अगर पार्टिकल की वेलोसिटी राइट में और Acceleration भी राइट में, मतलब राइट को अगर हम पॉजिटिव मान लें तो वी भी पॉजिटिव है, ए भी पॉजिटिव है, वी भी पॉजिटिव और ए भी पॉजिटिव है, तो, तो खुद ही बताइए पार्टिकल जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसी डायरेक्शन में Acceleration है। Acceleration कहां से आता है? तो F is equal to M A, acceleration आता है फोर्स से, और फोर्स और Acceleration एक ही डायरेक्शन में होते हैं। फोर्स मतलब पुश या पुल, तो फोर्स एक पुश या पुल धक्का है या खिंचाव है, तो देखिए जिधर पार्टिकल जा रहा है उसी तरफ कोई धक्का दे तो पार्टिकल की ऑब्वियसली स्पीड तो बढ़ी जाएगी।
स्पीड तो बढ़ जाएगी। तो देखिए मैंने क्या लिखा है, मैंने लिखा है कि जो acceleration है वो डायरेक्शन ऑफ फोर्स के अलॉन्ग होता है और डायरेक्शन ऑफ फोर्स दो हो सकते हैं, अगर राइट है तो पॉजिटिव, लेफ्ट है तो निगेटिव। तो मान लीजिए acceleration पॉजिटिव है, वी तो खैर पॉजिटिव था ही, अगर acceleration पॉजिटिव है जैसे ये मैंने इस फिगर में दिखाया, तो पक्की बात है उसकी जब धक्का उसी डायरेक्शन में लगेगा तो उसकी स्पीड बढ़ेगी, स्पीड बढ़ेगी और डायरेक्शन तो खैर है ही पॉजिटिव, तो यानी कि वेलोसिटी बढ़ रही है। लेकिन अगर acceleration नेगेटिव होता, ये वाला केस होता, ये वाला फिगर या ये वाला फिगर जहां पे वेलोसिटी पॉजिटिव और acceleration नेगेटिव अपोजिट डायरेक्शन में, तो जा रहा था इधर तो धक्का उसके अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, ए नेगेटिव है, तो पक्की बात है वो रुकने लगता, रिटार्ड होने लगता, स्लो डाउन होने लगता, तो उसकी स्पीड घटती। तो उस केस में देखिए मैंने बताया कि वेलोसिटी घटेगी, अगर ए नेगेटिव है तो वेलोसिटी घटेगी। लेकिन ये तब था जब हम लोगों ने v को पॉजिटिव माना था। अब देखिए थोड़ा सा और कर लेते हैं, मान लीजिए v नेगेटिव है, मान लीजिए v नेगेटिव है, इनफैक्ट चार पॉसिबिलिटी हो सकती है। ये देखिए मैंने ये जो ऊपर फिगर बनाया, v पॉजिटिव तो a पॉजिटिव हो सकता है, v पॉजिटिव तो a नेगेटिव हो सकता है। ये देखिए पहली पॉसिबिलिटी, दूसरी पॉसिबिलिटी, तीसरी पॉसिबिलिटी, चौथी पॉसिबिलिटी। पहली possibility v positive a positive, ये कर लिया हम लोगों ने, इस पे स्पीड बढ़ती है, वेलोसिटी भी बढ़ती है। फिर दूसरा मैंने v नेगेटिव ये भी करने जा रहा हूं। तीसरा देखिए v पॉजिटिव a नेगेटिव, ये मैंने बता दिया, स्पीड घटती है। V नेगेटिव के भी दो केस हैं, v नेगेटिव में a पॉजिटिव भी हो सकता है, v नेगेटिव में a नेगेटिव भी हो सकता है। A का जो पॉजिटिव नेगेटिव है वो उसकी डायरेक्शन से डिसाइड होता है, फोर्स की डायरेक्शन से डिसाइड होता है। तो वेलोसिटी का बढ़ना घटना क्या बताता है वो अभी हम लोग देखेंगे अभी। अब देखिए मान लीजिए पार्टिकल का v नेगेटिव है, ये वाला केस है, v नेगेटिव है, पार्टिकल लेफ्ट जा रहा है और acceleration पॉजिटिव यानी कि फोर्स राइट वर्ड लग रहा है। तो देखिए v नेगेटिव यानी कि लेफ्ट और फोर्स राइट वर्ड, तो ये जो फोर्स है ये एक तरीके से फिर रिटार्ड करेगा, यानी कि स्पीड को घटाएगा, स्पीड को घटा रहा है। लेकिन a देखिए पॉजिटिव है, a होता है वेलोसिटी का रेट ऑफ चेंज, ना कि स्पीड का rate of change. A positive का मतलब है कि वेलोसिटी में चेंज तो पॉजिटिव ही होगा, लेकिन आप देख रहे हो कि स्पीड यहाँ पे घट रही है। तो ऐसा है कि वेलोसिटी का रेट ऑफ चेंज और स्पीड का रेट ऑफ चेंज दो अलग-अलग चीजें, इन दोनों को अलग-अलग करना सीखिए। लास्ट तक जब आप वीडियो के पहुंचेंगे तो मैं पूरे अच्छे तरीके से कंक्लूड कर दूंगा कि दोनों में डिफरेंस क्या है। चौथा वाला केस देखिए, इसमें पार्टिकल लेफ्ट जा रहा है तो वेलोसिटी निगेटिव है और acceleration भी निगेटिव है, यानी कि दोनों लेफ्ट हैं। acceleration का पॉजिटिव निगेटिव उसकी डायरेक्शन है। तो अगर v भी नेगेटिव a भी नेगेटिव है, जा रहा है, धक्का भी उधर लग रहा है, तो पॉजिटिवली स्पीड तो बढ़ेगी बढ़ेगी। लेकिन a नेगेटिव है, acceleration होता है वेलोसिटी का रेट ऑफ चेंज, वेलोसिटी का रेट ऑफ चेंज अगर नेगेटिव है तो चेंज नेगेटिव है। वेलोसिटी में चेंज नेगेटिव तभी हो सकता है जब वेलोसिटी घटे। वेलोसिटी घट रही है बट स्पीड बढ़ रही है। तो आप ये चीज समझिए कि acceleration का चेंज और मतलब वेलोसिटी का चेंज और स्पीड का चेंज दो एक ही चीजें नहीं है, दो अलग-अलग चीजें हैं, दोनों को अलग-अलग करना सीखे। और अब मैं आपको बताने वाला हूं समरी।
देखिए स्पीड कब कब बढ़ी, जब देखिए v पॉजिटिव a पॉजिटिव था, धक्का उसी डायरेक्शन में लग रहा था जिस डायरेक्शन में पार्टिकल चल रहा है। जब v नेगेटिव a नेगेटिव, जिस डायरेक्शन में पार्टिकल जा रहा है उसी डायरेक्शन में acceleration है। V प्लस a प्लस में भी स्पीड बढ़ रही थी, v माइनस a माइनस में भी स्पीड बढ़ रही थी। स्पीड कब कब घट रही थी? जब v प्लस था a माइनस था, ये वाला केस, और ये वाला केस जब v माइनस था a प्लस था। तो देखिए स्पीड हर उस केस में बढ़ती है जब acceleration और वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में होते हैं। स्पीड हर उस केस में घटती है जब acceleration और वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं। तो स्पीड का बढ़ना घटना हम acceleration के साइन से नहीं देखते हैं, स्पीड का बढ़ना घटना हम acceleration और वेलोसिटी की सेम डायरेक्शन या अपोजिट डायरेक्शन से देखते हैं। अगर acceleration और वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में होते हैं तो स्पीड बढ़ती है, अगर acceleration और वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं तो स्पीड घटती है। फिर से बोल रहा हूं, acceleration का साइन क्या बताता है? तो अगर acceleration प्लस है तो स्पीड के बारे में नहीं प्रेडिक्ट करेंगे, हम वेलोसिटी के बारे में प्रेडिक्ट करेंगे। हम बोलेंगे अगर acceleration प्लस है तो वेलोसिटी हमेशा बढ़ रही होगी, वेलोसिटी का चेंज पॉजिटिव होगा। अगर acceleration नेगेटिव है तो वेलोसिटी का चेंज हमेशा नेगेटिव होगा। acceleration से वेलोसिटी प्रेडिक्ट करना सीखे, ना कि स्पीड। स्पीड कैसे प्रेडिक्ट करेंगे? अब आप बोलेंगे कि अगर acceleration वेलोसिटी दोनों एक ही डायरेक्शन में, या तो दोनों पॉजिटिव या तो दोनों नेगेटिव, तो स्पीड बढ़ रही है। अगर acceleration वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में, v प्लस a माइनस या v माइनस तो a प्लस, तो स्पीड घट रही है। हम भी निकालते हैं पूरे वीडियोस की। नंबर वन, acceleration क्या है? Rate of change of velocity with respect to time, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, फॉर्मूला, एवरेज का delta v upon delta t, instantaneous का dv by dt। Third, acceleration की डायरेक्शन किसकी डायरेक्शन होती है? फोर्स की डायरेक्शन। acceleration एक वेक्टर क्वांटिटी है, फोर्स के अलोंग होता है। तो अगर स्ट्रेट लाइन की बात करें तो पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है। चौथी चीज, यूनिफॉर्म मोशन में acceleration जीरो, अगर नॉन यूनिफॉर्म मोशन है तो acceleration होगा, कांस्टेंट है तो यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, अगर वेरिएबल है, टाइम का फंक्शन है या पोजीशन का फंक्शन है तो variably accelerated motion. Next point, अगर वन डायमेंशनल मोशन हो रहा है, रेक्टिलिनियर मोशन हो रहा है, मोशन स्ट्रेट लाइन हो रहा है, तो acceleration उसी लाइन के अलोंग होगा, चाहे पॉजिटिव चाहे नेगेटिव, राइट है तो पॉजिटिव, लेफ्ट है तो नेगेटिव, मान लीजिए कन्वेंशन मान लिया। फिर acceleration का साइन क्या बताता है? तो अगर acceleration पॉजिटिव है तो पक्की बात है वेलोसिटी बढ़ रही है, अगर acceleration नेगेटिव तो पक्की बात है वेलोसिटी घट रही है। बट स्पीड के बारे में ऐसा नहीं है। स्पीड के बारे में कैसे करते हैं? तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर स्पीड बढ़ रही है तो इसका मतलब acceleration वेलोसिटी एक ही डायरेक्शन में है, वाइस वर्सा। अगर acceleration वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं, v plus a minus, v minus a plus, तो स्पीड घट रही है। इसका मतलब ये कि अगर कहीं किसी क्वेश्चन में, और ये आकाश और एलन के कई मॉड्यूल के क्वेश्चन में है कि अगर acceleration नेगेटिव है तो इसका मतलब क्या, तो याद रख लीजिए अगर acceleration नेगेटिव है तो जरूरी नहीं कि स्पीड घटे, अगर acceleration नेगेटिव है तो जरूरी है कि वेलोसिटी घटे। स्पीड घट भी सकती है और बढ़ भी सकती है। इस वीडियो में अगर आपने कुछ समझा तो ये जरूर समझ लीजिए, अगर acceleration नेगेटिव है तो स्पीड बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है। और ये वीडियो दोबारा देखिए मेरी चीजों को समझ।